नमस्कार, आप देख रहे हैं Satya Khabar, मैं हूं आपके साथ मीनू सब्रवाल। शादी और पार्टियों में शाही भोजन खिलाने वाले कर्मचारियों के आज खुद के चूल्हे ठंडे पड़े हुए हैं। फरीदाबाद में होटल, रेस्टोरेंट और बैंक्वेट हॉल में काम करने वाले लाखों लोग आर्थिक तंगी से जूझ रहे हैं। सरकार ने अनलॉक प्रक्रिया में धीरे धीरे हर वर्ग को छूट देनी शुरू कर दी है, मगर अभी तक होटल रेस्टोरेंट की ओर ध्यान नहीं दिया है। इसके चलते होटल रेस्टोरेंटों के साथ सीधे और बाहर से जुड़े हुए करीब लाखों कर्मचारियों पर रोजी रोटी का संकट गहराया हुआ है। इसके लिए होटल रेस्टोरेंट मालिकों ने सरकार से अपील की है कि अब बेशक शर्तों के साथ ही सही, मगर उन्हें होटल रेस्टोरेंट खोलने की अनुमति दे दी जाए। देखिए हमारी ये रिपोर्ट।
फरीदाबाद में कोरोना महामारी की वजह से पिछले महीने भर से लॉकडाउन लगा हुआ है, जिसके चलते सब कुछ बंद पड़ा हुआ था। मगर अब अनलॉक की प्रक्रिया में सरकार को चुनिंदा इंडस्ट्री को खोलने की अनुमति दे रही है, जिसमें अभी तक होटल, रेस्टोरेंट और बैंक्वेट हॉल्स को शामिल नहीं किया गया है, जिसके चलते होटल, रेस्टोरेंट और बैंक्वेट हॉल्स के मालिकों के सामने ही नहीं, उनके साथ जुड़े कर्मचारियों की आर्थिक स्थिति खराब होती जा रही है। इसको लेकर हरियाणा टूरिज्म में जनरल मैनेजर रहे एस पी जैन ने पत्रकारों से बातचीत करते हुए सरकार से मांग की है कि शर्तों के साथ ही सही, मगर उनकी होटल, रेस्टोरेंट और बैंक्वेट हॉल्स इंडस्ट्री को खोलने की अनुमति दे दी जाए, ताकि वो लाखों कर्मचारियों को इस मंदी के दौर में रोजगार दे सकें। वहीं होटल, रेस्टोरेंट और बैंक्वेट हॉल्स इंडस्ट्री से जुड़े अन्य मालिकों ने कहा कि वो सरकार की हर गाइडलाइन के साथ अपने अपने काम धंधे खोलने के लिए तैयार हैं, क्योंकि उनके साथ जुड़े कर्मचारी भूखमरी की कगार तक पहुंच गए हैं, जिनमें डी जे वाला, फूल वाला, डेकोरेटर, बैंड वाला, घोड़ा बग्गी वाला समेत अन्य शामिल हैं।
हम लोग चीफ मिनिस्टर साहब को ये कहना चाहते हैं, इन हालात में जो चल रहे हैं अभी, उसमें कम से कम हम लोगों के लिए भी सोचा जाए और हमें भी उतनी परमिशंस दी जाए, उतना वो दी जाए जिससे कि हम लोग अपना निर्वाह कर सकें, हमारे एम्प्लॉयज़ को भी जो है हम लोग सैलरी टाइम से दे सकें, उनकी फैसिलिटीज़ को भी ध्यान दें।
जो भी सरकार ने काफ़ी छूटें दी हैं उद्योग धंधे चलाने के लिए, इंडस्ट्री को भी दिया है, दुकानदारों को भी दिया है। इसी तरह से एक उद्योग और जो है वो बुरी तरह पिछड़ रहा है, जिसमें मैं नहीं समझता अगर थोड़ा सा सोचेंगे तो वो उद्योग पनप जाएगा। वो लोग काफ़ी टाइम से इस उद्योग को जो है, बैंक्वेट हॉल वाले हो गए, होटल वाले हो गए, इस उद्योग में काफ़ी लोगों के पैसे भी लगे हुए हैं और छोटे छोटे कामगार बहुत हैं इसमें, मजदूर भी हैं, खाना बनाने वाले भी हैं, वेटर्स भी हैं और उनके मालिक भी हैं। तो अभी इस उद्योग को भी जो है धीरे धीरे इन्हें खोल देना चाहिए, उनकी कैपेसिटी बढ़ानी चाहिए एज पर उनके जो जगह है, नॉर्म्स है उनके पास। अगर आप एक पाँच हज़ार गज वाले को भी कहोगे ग्यारह आदमी आएंगे, इकतीस आएंगे, तो वो एक उनके लिए अफोर्डेबल नहीं है। तो मेरा कहने का मतलब है कि सरकार से अनुरोध है कि सरकार को उनकी कैपेसिटी और वो देखते हुए इनकी लिमिट बढ़ाई जाए, जिससे ये उद्योग जो है बच सके।
ऐसे परिवार हमारे वेंडर्स के भी हैं और कर्मचारियों के भी हैं। जो वेंडर्स हैं वो जो मटेरियल सप्लाई करते हैं वो लगभग सौ सवा सौ परिवार तो मेरे साथ ही जुड़े हुए हैं। फिर हमारे कर्मचारियों के परिवार हैं। इन सब को देखते हुए सरकार को सोचना चाहिए कि इन लोगों को भी रोज़गार मिले आगे और काम चले।
अच्छा, इसके अलावा जो इनडायरेक्टली जो लोग जुड़ते हैं प्रोग्रामों के ज़रिए, तो वो ऐसे कितने लोग होते हैं जो जिस तरह से अगर आपके पास बुकिंग आती है प्रोग्रामों की और उन प्रोग्रामों में वो काम करते हैं,
जिस इस तरीके से जैसे बैंड वाले हैं, घोड़ी बग्गी वाले हैं, साथ में डी जे वाले हैं, फ्लोरिस्ट वाले हैं, इन लोगों के साथ अब फोटोग्राफर हैं। एक फोटो एक शादी में बारह बारह पंद्रह पंद्रह लोग आते हैं फोटोग्राफर, तो वो सभी लोग परि, परिवार के साथ जुड़े हुए हैं इनके, और उससे ही बिजनेस आगे चलते हैं हम लोगों के।
तो मांग क्या करना चाहेंगे सरकार से?
मांग यही है कि जल्दी से जल्दी पचास सौ डेढ़ सौ जितनी भी उनको लगता है उतनी क्वांटिटी के आधार पे खोला जाए होटल्स को।
इन होटल, रेस्टोरेंट और बैंक्वेट हॉल्स इंडस्ट्री से जुड़े कर्मचारियों की माने तो उनके घर की हालत खराब हो चुकी है। पिछले दो महीने से काम नहीं मिल रहा है। जो पैसा जमा किया हुआ था वो भी अब खत्म हो गया है। सरकार से अपील है कि होटल, रेस्टोरेंट और बैंक्वेट हॉल्स इंडस्ट्री को कृपया करके अब खोल दिया जाए।
और मेरा फूल का काम है जी, होटल आशीर्वाद में फूल का काम है जी।
फूल का काम कर
पिछले दो महीने से सारा काम बंद हुआ पड़ा है और उसके बावजूद हमें परेशानी बहुत हो रही है। खर्चे तक के भी लाले पड़ रहे हैं और बिल्कुल काम बंद हुआ पड़ा है, कुछ भी काम नहीं है।
दो महीने से कोई भी काम नहीं हुआ,
होटल बंद हो गए, काम सारा चौपट हो गया, कुछ भी नहीं।
और दो महीने से सारा काम बंद पड़ा है। और तीन महीने पहले मेरा एक्सीडेंट भी हुआ था, जो मैंने पैसा था, जो कर्जा उठा के मेरा सारा पैसा एक्सीडेंट पे लग गया था। अब इस टाइम मेरे पास खाने के भी लाले हो रखे हैं। और सरकार से निवेदन है कि हमारा जो मेरा जो काम चलता है वो आशीर्वाद होटल से ही चलता है, और आशीर्वाद होटल वन के वजह से मेरा सारा काम बंद है। तो मैं
यानी कि होटल और रेस्टोरेंट अब खोल दिए जाएं।
हाँ, खोल दिए जाएं ताकि हमारा काम चालू हो, हमें खाने की कोई दिक्कत ना हो, पीने की कोई दिक्कत ना हो। सरकार से निवेदन है।
से फोटोग्राफर हूँ। मैं तीन पीढ़ियों से फोटोग्राफी का काम कर रहा हूँ, लेकिन इस पेंडेमिक दौर में हम लोग आकर के बहुत परेशान हुए हैं। जैसा कि आपको पता ही है, फोटोग्राफर एक मीडियम क्लास फैमिली से होता है और बहुत स्वाभिमानी होता है, तो हम लोग किसी से कोई मदद भी नहीं मांग सकते हैं और खर्चा पानी चलाने के लिए बहुत परेशानी हम लोग इस टाइम झेल रहे हैं, हमारे साथी लोग भी झेल रहे हैं। मैं फरीदाबाद इनकम टैक्स बार में भी फोटोग्राफी करता हूं और डिस्ट्रिक्ट टैक्स बार में भी परमानेंट फोटोग्राफर हूं। तो मेरा इनका अच्छा काम था, मेरा जो फोटोग्राफी का मेरा अच्छा निकल जाता था और मेरे नीचे वाले लोगों का भी अच्छा काम निकल जाता था। तो बहुत से लोगों की रोजगार इसके ऊपर डिपेंड है। तो मैं चाहता हूं सरकार हमारी तरफ भी थोड़ा ध्यान दे और किसी तरीके से करके इसको खोला जाए और फोटोग्राफी दोबारा से हम लोग कर पाएँ और अपनी आजीविका चला पाएँ।
बता दें कि होटल मालिकों ने कहा कि पहली लहर में खराब हुई आर्थिक स्थिति अभी सुधरी नहीं थी कि दूसरी लहर ने फिर से भूखमरी की कगार पर लाकर खड़ा कर दिया है। जो बैंक बैलेंस उनके पास था उन्होंने अपने कर्मचारियों को वेतन के रूप में दे दिया है। अगर होटल रेस्टोरेंट नहीं खोले गए तो आगे वो कर्मचारियों को वेतन नहीं दे पाएंगे। बहरहाल देखना ये होगा कि सरकार तक इनकी फरियाद पहुंच पाती है या नहीं। फरीदाबाद से पूजा शर्मा की रिपोर्ट।
आप देख रहे हैं Satya Khabar, सत्य, सटीक, बेबाक।